नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज 11 मार्च दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब डिग्री कॉलेज नहीं बनेंगे दसवीं और बारहवीं परीक्षा के केंद्र। संवेदनशील जगहों को चिन्हित कर बिहार में बाढ़ रोकने की राज्य सरकार कर रही है तैयारी। इन आपात स्थितियों में डायल 112 की आप ले सकते हैं मदद। नीति आयोग की रैंकिंग में बिहार के जमुई को मिला पहला स्थान। छह दिनों में एक करोड़ से भी अधिक लोगों को बिहार में मिला Ayushman card. शिक्षा विभाग और राजभवन के टकराव के बीच शिक्षा मंत्री का बयान आया सामने। आईपीएल की शुरुआत के साथ ही सीएसके के कैंप में अभ्यास के लिए पहुंचे धोनी। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Communist Health Officer के पदों पर निकली भर्ती। Communist Health Officer के पदों पर Bihar State Health Society द्वारा भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। आवेदन प्रक्रिया एक अप्रैल से शुरू है। जो भी उम्मीदवार इस भर्ती के लिए इच्छुक है वे S H S dot Bihar dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के माध्यम से कुल चार हजार पाँच सौ पदों को भरा जाना है। उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे। हालांकि इस भर्ती के लिए आरक्षित उम्मीदवारों को दो सौ पचास रुपये ही देने होंगे। भर्ती के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा इक्कीस वर्ष से लेकर बयालीस वर्ष निर्धारित की गई है। आरक्षित उम्मीदवारों को इसमें छूट मिलेंगे। भर्ती से संबंधित अधिक और सटीक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं। अब डिग्री कॉलेज नहीं बनेंगे दसवीं और बारहवीं परीक्षा के केंद्र, जाने क्यों। अब कॉलेजों में दसवीं और बारहवीं में बोर्ड परीक्षा के केंद्र नहीं बनाए जाएंगे। जिला शिक्षा अधिकारी को दूसरे केंद्र तलाश करने के आदेश माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव द्वारा दिए गए हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशक द्वारा कहा गया है कि अगले शैक्षणिक सत्र में 2024-25 से आयोजित की जाने वाली वार्षिक इंटरमीडिएट माध्यमिक एवं अन्य परीक्षाओं के लिए डिग्री महाविद्यालय को परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा कहा गया है कि 2025 में आयोजित की जाने वाली दसवीं और बारहवीं की वार्षिक परीक्षा और अन्य परीक्षाओं के लिए परीक्षा केंद्र निर्धारण उसी विद्यालय में किया जाए जिसमें पर्याप्त आधारभूत संरचना हो, ताकि परीक्षाओं के दौरान नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा का संचालन हो सके। यदि डिग्री कॉलेज केंद्र नहीं बनाए जाते हैं तो ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि ग्रामीण क्षेत्र और मध्य व हाई स्कूल को परीक्षा के केंद्र बनाए जा सकते हैं। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Pooja मिश्रा के बारे में। पूजा एक भारतीय मॉडल अभिनेत्री हैं। इनका जन्म बिहार के munger में आज के ही दिन हुआ था। इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत अर्जुन राम गोपाल और ऐश्वर्या राय स्टारर फिल्म दिल का रिश्ता से किया था। वहीं इनके टीवी करियर की शुरुआत बी फोर you के जब we talk से हुई थी। इसके अलावा ये बिंदास के reality show Bigg Boss बीच में भी नजर आ चुकी है। साथ ही बिग बॉस के पांचवें सीजन में भी एक प्रतिभागी के रूप में इन्होंने हिस्सा लिया था।
छह दिनों में एक करोड़ से भी अधिक लोगों को बिहार में मिला Ayushman card. बिहार में दो मार्च को छह दिवसीय विशेष अभियान Ayushman card को लेकर शुरू किया गया था। इस अभियान के तहत प्रदेश में एक करोड़ से भी अधिक लोगों को आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का कार्ड जारी हुआ है। इसे लेकर उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने बताया है कि बिहार में एनडीए सरकार ने एबीपीएमजेएवाई के तहत राज्य के सभी राशन कार्ड धारकों को हर साल पाँच लाख रुपए तक मुफ्त चिकित्सा उपचार प्रदान करने का निर्णय लिया है। आगे उन्होंने कहा कि छह दिनों में एक करोड़ तीन लाख और पंचानवे हजार चार सौ संतानवे लाभार्थियों को आयुष्मान भारत कार्ड जारी करना राज्य सरकार की एक बड़ी उपलब्धि है। संवेदनशील जगहों को चिन्हित कर बिहार में बाढ़ रोकने की राज्य सरकार कर रही है तैयारी। बाढ़ वाले संभावित स्थलों की पहचान बिहार सरकार द्वारा की जा रही है। वर्तमान में बिहार में कुल पचपन नए संवेदनशील स्थल चिन्हित हुए हैं। इन सभी स्थानों को मानसून से पहले दुरुस्त करने की तैयारी चल रही है। इसे दुरुस्त करने के लिए कार्य योजना की तैयारी भी जल संसाधन विभाग द्वारा की जा रही है। खबर आई है कि राज्य सरकार ने तीन सौ अंठानवे करोड़ रुपए की मंजूरी जल संसाधन विभाग के इस योजना के लिए दिया है। राज्य सरकार द्वारा दिए गए तीन सौ अंठानवे करोड़ रुपए से गंगा, गंडक, कोसी, बूढ़ी गंडक, महानंदा, बागमती, कमला नदियों के संवेदनशील स्थानों को मजबूत बनाए जाएंगे। मिली जानकारी के अनुसार पुरानी बागमती नदी के बाएं तटबंध के 16 किलोमीटर से 20 किलोमीटर के बीच तटबंध का उच्चीकरण इस योजना के तहत किया जाएगा। बाढ़ का पानी इसके ऊपर से ना बहे, इसके लिए तटबंध के उच्चीकरण की तैयारी की जा रही है। एक जून से बिहार में बाढ़ की अवधि शुरू हो जाती है, इसलिए सभी कार्यों को पंद्रह मई तक पूरा करने की तैयारी है। नीति आयोग की तैयारी, नीति आयोग की रैंकिंग में बिहार के जमुई जिले को मिला पहला स्थान। नीति आयोग की रैंकिंग में बिहार के जमुई जिले को पूरे देश भर में पहला स्थान मिला है। आपको बता दें कि देश भर में कुल 112 शहर हैं, जिसमें जमुई देश के आकांक्षी जिलों में शामिल रहा है। नीति आयोग ने जनवरी 2024 तक की जो रैंकिंग जारी की है, उसमें पूरे देश में जमुई ने ओवरऑल प्रदर्शन करते हुए पहला स्थान प्राप्त किया है। वहीं इस रैंकिंग में राजस्थान के करौली को दूसरा स्थान और आंध्र प्रदेश के सिथारमा को तीसरा स्थान और मध्य प्रदेश के विदिशा को चौथा स्थान मिला है और छत्तीसगढ़ का बीजापुर पांचवें स्थान पर रहा है। वंदे भारत ट्रेन से छह घंटे में patna से पहुंचेंगे अयोध्या, अब रामलला के दर्शन हुए आसान। वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन जो patna से लखनऊ वाया अयोध्या जाने वाली है, उसका समय तय हो चुका है। अब बिहार वासियों के लिए अयोध्या जाना पहले से और आसान हो चुका है। आपको बता दें कि हरी झंडी दिखाकर इस ट्रेन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मार्च को करने वाले हैं। इस ट्रेन के परिचालन से patna से लखनऊ केवल आठ घंटे और पैंतालीस मिनट में, तो वहीं अयोध्या महज छह घंटे में आसानी से लोग पहुंच सकेंगे। ये ट्रेन patna से लखनऊ के बीच आरा, बक्सर, डीडीयू, वाराणसी और अयोध्या में रुकेगी। शुक्रवार को छोड़कर सप्ताह में छह दिन दो दो तीन चार पाँच patna गोमती नगर वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन किया जाएगा। इस ट्रेन के परिचालन से रामलला के दर्शन करने वाले बिहार के श्रद्धालुओं को काफी सहूलियत होगी। ट्रेन के समय सारणी की बात करें तो मंगलवार को patna से ये ट्रेन सुबह छह बजकर पाँच मिनट पर खुलेगी, फिर अयोध्या बारह बजकर पंद्रह मिनट तक पहुंचेगी। वहीं गोमती नगर में ये ढाई बजे तक पहुंच जाएगी।
इस आपात स्थितियों में डायल 112 की आप ले सकते हैं मदद। बिहार पुलिस ने सोशल मीडिया एक्स के अपने आधिकारिक अकाउंट पर डायल 112 से संबंधित कुछ जानकारी साझा की है। पोस्ट के जरिए बिहार पुलिस ने बताया है कि आपात स्थिति में डायल 112 के जरिए आप पुलिस, एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड से जुड़ी सेवा प्राप्त कर सकते हैं। डायल 112 की मदद आप किसी भी आपात स्थिति में तुरंत मदद पाने के लिए, अपने आसपास हो रहे क्राइम को रोकने के लिए, सड़क दुर्घटना के लिए और आग लगने जैसे आपात स्थिति के लिए ले सकते हैं। राइट टू रिपेयर पर सरकार का उपभोक्ताओं के हित में बड़ा फैसला। सरकार ने उपभोक्ताओं के लिए राइट टू रिपेयर अधिकार को लेकर बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले के तहत सर्विस सेंटर और वारंटी शर्तों पर स्पष्टता के जरिए उपभोक्ताओं के जीवन को आसान बनाने के लिए ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक्स, उपभोक्ता टिकाऊ वस्तुएं और कृषि उपकरण जैसे चार सेक्टरों को मंजूरी मिली है। Right to repair portal India में इन चार उद्योगों को शामिल करने की बात सामने आई है। साथ ही कहा गया है कि उपभोक्ताओं के सर्वोत्तम हित में प्रोडक्ट्स, सेवा केंद्र और वारंटी शर्तों के बारे में जानकारी दिए जाएं। आपको बता दें कि सरकार के इस फैसले से उपभोक्ताओं पर खर्च का बोझ भी कम होगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे इस्कॉन टेम्पल के बारे में। Patna के बुधमार्ग में स्थित इस्कॉन मंदिर भगवान कृष्ण और राधा को समर्पित है। लोग इस मंदिर को बांके बिहारी जी के मंदिर के नाम से भी जानते हैं। मंदिर की ऊंचाई करीब 108 फुट और ये मंदिर चौरासी स्तंभों पर आधारित है। इस भव्य मंदिर का फैलाव करीब दो एकड़ में देखने को मिलता है। इस मंदिर की भव्यता और वास्तुकला देखते बनती है। मंदिर में स्थापित राधा कृष्ण की प्रतिमा श्रद्धालुओं का मन मोह लेती है। इस मंदिर में आकर एक अलग ही शांति की अनुभूति होती है। यदि आप भी धार्मिक स्थलों पर घूमने का शौक रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। घर बैठे भी Pankaj Tripathi की फिल्म मैं अटल हूँ देख सकेंगे लोग। इस साल की शुरुआत में अटल बिहारी वाजपेयी के जीवन पर बनी फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Pankaj Tripathi अटल बिहारी वाजपेयी बन लीड रोल प्ले करते नजर आए थे। फिल्म रिलीज होते ही दो महीने हो चुके हैं। अब लोग इस फिल्म को डिजिटल प्रीमियर के जरिए अपने घरों पर भी देख सकते हैं। आपको बता दें कि 14 मार्च से जी फाइव प्लेटफॉर्म पर आप इस फिल्म को विशेष रूप से देख सकेंगे। इंस्टाग्राम पोस्ट में जी फाइव ने जानकारी देते हुए कहा है कि शुरू करो तैयारी, आ रहे हैं अटल बिहारी, मैं अटल हूं का प्रीमियर 14 मार्च को जी फाइव पर होगा। शिक्षा विभाग और राजभवन के टकराव के बीच शिक्षा मंत्री का बयान आया सामने। इन दिनों बिहार में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक और राजभवन के बीच टकराव देखने को मिल रहा है। 15 मार्च को प्रदेश के विश्वविद्यालयों के वीसी, प्रो वीसी और परीक्षा नियंत्रकों की फिर से के के पाठक ने बैठक बुलाई है। इससे पहले दो बार इनकी बैठक बुलाई गई थी, लेकिन राज्यपाल ने विश्वविद्यालय के अधिकारियों को बैठक में शामिल होने से मना कर दिया था। अब इन मामलों को देखते हुए इसी बीच शिक्षा मंत्री विजय चौधरी का बयान सामने आया है। विजय चौधरी ने कहा है कि राज्य सरकार अपने हिसाब से बिहार की भलाई के लिए काम कर रही है, ऐसे में कहीं कोई टकराव की स्थिति नहीं है। राजभवन और शिक्षा विभाग दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मीटिंग स्थगित हुई थी, कुलपति जाते ही हैं, किसी कुलपतियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज नहीं हुई है।
एक हफ्ते के लिए विदेश दौरे पर गए सीएम नीतीश इस वजह से चार दिनों में ही आ रहे हैं वापस। अभी हाल में ही बिहार के सीएम नीतीश कुमार विदेश दौरे पर इंग्लैंड गए थे। अब उनके भारत लौटने की खबर सामने आई है। खबर है कि वे आज सुबह ग्यारह बजे तक दिल्ली आ जाएंगे। इसके बाद शाम तक वे patna भी लौट आएंगे। आपको बता दें कि सीएम नीतीश एक हफ्ते के लिए विदेश दौरे पर गए थे, लेकिन अब वे केवल चार दिनों में ही वापस आ रहे हैं, क्योंकि एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर बात चल रही है और अभी तक एनडीए में मौजूद बीजेपी, जदयू और अन्य सहयोगी दलों के बीच सीट शेयरिंग को लेकर फॉर्मूला तय नहीं हो पा रहा है। दसवीं के बच्चों की जारी हुई आंसर की इस दिन तक दर्ज करवा सकते हैं आपत्ति। मैट्रिक वार्षिक परीक्षा के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की आंसर की बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जारी कर दी गई है। चौदह मार्च शाम पाँच बजे तक छात्र और अभिभावक चाहे तो इस पर अपनी आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड के आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot I N पर जाकर आप इस आंसर की को देख सकते हैं। निर्धारित तिथि के बाद आपत्ति दर्ज करवाने वाले बच्चों की आपत्ति पर विचार नहीं किया जाएगा, इसलिए निर्धारित तिथि में ही आपत्ति दर्ज करवाएं। पछुआ हवा से बचकर रहने की दी जा रही है सलाह। बिहार में लोगों को चलने वाले पछुआ हवा से बचकर रहने की सलाह दी जा रही है। इसका असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। इस पछुआ हवा के कारण प्रदेश के तापमान में भी थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। वहीं प्रदेश का अधिकतम तापमान अट्ठाईस से तीस डिग्री और न्यूनतम तापमान बारह से चौदह डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। बिहार के अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय विद्यालयों की छात्राओं को मिलेगा मुफ्त कोचिंग। आने वाले नए सत्र से बिहार के अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय विद्यालयों की पैंतीस हजार छात्राओं को मुफ्त में कोचिंग दिए जाने की तैयारी है। सभी जिलों को इस संबंध में पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा निर्देश दिए गए हैं। इसके मुताबिक आवासीय सुविधा के तहत छात्राओं को ऑनलाइन पढ़ाई और निःशुल्क में मेडिकल और इंजीनियरिंग की कोचिंग के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। इस ऑनलाइन पढ़ाई की व्यवस्था प्रदेश के सभी अड़तीस जिलों में मौजूद अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में की जाएगी। इससे प्रदेश के लगभग पैंतीस हजार छात्राओं को पढ़ाई का लाभ मिलेगा। आज राबड़ी देवी समेत अन्य उम्मीदवार एमएलसी चुनाव के लिए दाखिल करेंगे नामांकन। बिहार विधान परिषद की ग्यारह सीटें खाली होने वाली हैं। खाली हो रही इन सीटों को लेकर होने वाले चुनावों के लिए प्रत्याशियों द्वारा नामांकन किए जा रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक आज राजद उम्मीदवार के तौर पर महागठबंधन की तरफ से राबड़ी देवी नामांकन दाखिल करने वाली हैं। राबड़ी देवी के साथ साथ और भी कई अन्य उम्मीदवार अपना नामांकन दाखिल करने वाले हैं। बिहार विधानसभा के सचिव सह निर्वाचन पदाधिकारी के नजदीक बिहार विधान परिषद के द्विवार्षिक चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए महागठबंधन के सभी उम्मीदवार नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। राबड़ी देवी के साथ इस दौरान लालू यादव और तेजस्वी यादव के साथ साथ अन्य कई नेता भी मौजूद रहने वाले हैं।
तृणमूल कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव में शत्रुघ्न सिन्हा और कीर्ति आजाद पर जताया भरोसा। तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवारों के नाम का ऐलान पार्टी के नेता अभिषेक बनर्जी द्वारा किया जा चुका है। पार्टी ने एक बार फिर से बिहार के शत्रुघ्न सिन्हा पर भरोसा जताया है और इन्हें आसनसोल से चुनाव मैदान में उतारा है। शत्रुघ्न सिन्हा के अलावा बिहार से संबंध रखने वाले पूर्व क्रिकेटर और पूर्व सांसद कीर्ति आजाद को भी तृणमूल कांग्रेस द्वारा टिकट दिया गया है। कीर्ति आजाद को ये टिकट वर्धमान दुर्गापुर से मिला है। आपको बता दें कि कोलकाता की रैली में राज्य के बयालीस लोकसभा सीटों के लिए तीस उम्मीदवारों के नाम का ऐलान तृणमूल कांग्रेस द्वारा किया गया है। vaishali साहिबगंज पहुंचे चिराग ने भरी हुंकार। बिहार में सभी राजनीतिक दल लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट चुके हैं। अब इन्हीं तैयारी के बीच vaishali लोकसभा क्षेत्र के साहिबगंज में जन आशीर्वाद सभा को संबोधित करने चिराग पासवान पहुंचे। आपको बता दें कि इन दिनों चिराग पासवान किसके साथ गठबंधन करेंगे, इसकी खूब चर्चा देखने को मिल रही है। अब इन्हीं चर्चाओं के बीच vaishali पहुंचे चिराग पासवान ने अपनी रैली के दौरान कहा है कि चिराग पासवान जब तक जिएगा वो बिहार और बिहारी के लिए समर्पित रहेगा। चिराग पासवान को ना कभी सत्ता का मोह रहा है, ना सत्ता का लालच रहा है। मेरा आदर्श सिर्फ बिहार और बिहारी के लिए समर्पित है। लोकसभा चुनाव से पहले इस गठबंधन में शामिल हो सकती है मुकेश सहनी की पार्टी। मुकेश सहनी की वीआईपी पार्टी के एनडीए में शामिल होने की चर्चा तेज हो गई है। आपको बता दें कि 9 मार्च को भी मुकेश सहनी दिल्ली गए थे और 10 मार्च को फिर से वे दिल्ली के लिए रवाना हुए। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने बताया है कि दिल्ली तो आना जाना हमेशा ही लगा रहता है। हालांकि जब उनसे दिल्ली जाने का कारण पूछा गया तो उसकी वजह उन्होंने व्यक्तिगत काम बताया है। साथ ही उन्होंने कहा कि चुनाव का समय है, कभी भी आचार संहिता देश में लग सकता है। पॉलिटिकल पार्टियों में गठबंधन की राजनीति चल रही है। उन्होंने बताया है कि हमारे पास अपना जन आधार है। वहीं एनडीए या महागठबंधन किसके साथ चुनाव लड़ेंगे, इसे लेकर उन्होंने कहा है कि जो हमारी मांग मानेगा हम उन्हीं के साथ हैं। हिना साहब ने बताया कहां और किसके साथ लड़ेंगे चुनाव। लोकसभा चुनाव से पहले सिवान के पूर्व सांसद दिवंगत शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहब ने कार्यक्रम के दौरान बड़ी घोषणा की है। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि राजद हो या जदयू, सभी से उनके अच्छे संबंध हैं। ना पहले किसी से नाराजगी थी और ना ही आज है। राजद से भी उनकी किसी तरह की कोई नाराजगी नहीं है। आज भी सभी दल के लोग उनके संपर्क में हैं। उन्होंने बताया है कि सिवान का पूरा परिवार उनका परिवार है। दल तो बाद में हुए, पहले सब सिवान उनका एक परिवार था। उन्होंने बताया है कि सिवान से वो खुद या उनके बेटे ओसामा साहब निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। आईपीएल की शुरुआत के साथ ही सीएसके के कैंप में अभ्यास के लिए पहुंचे धोनी। इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2024 के पहले 15 दिनों के शेड्यूल का ऐलान भारतीय क्रिकेट बोर्ड यानी बीसीसीआई द्वारा कर दिया गया है। इस शेड्यूल के मुताबिक इक्कीस मुकाबले खेले जाने वाले हैं। चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच पहला मुकाबला देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि सभी खिलाड़ी हिस्सा ले सके और अभ्यास कर सके, इसके लिए सभी फ्रेंचाइजी अपने कैंप लगा चुके हैं। चेन्नई सुपर किंग्स के कैंप में एम एस धोनी भी हिस्सा लिया। मालूम हो कि महेंद्र सिंह धोनी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया और अभी हाल में ही वे मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत अंबानी के प्री वेडिंग में दिखाई दिए थे।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में इंफोसिस कंपनी पहली भारतीय कंपनी नहीं जो अंतर्राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की सूची में आई थी। आज के दिन वर्ष 2011 में भारतीय रक्षा वैज्ञानिकों ने उड़ीसा के समुद्र तट पर 350 किलोमीटर दूर तक मार करने वाले धनुष और पृथ्वी मिसाइलों का सफल परीक्षण किया था। आज के दिन वर्ष 1915 में भारत के जाने माने क्रिकेटर विजय हजारे का जन्म हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में प्रसिद्ध भारतीय मूर्तिकार सुदर्शन साहू का जन्म हुआ था। आज से सीयूईटी पीजी की परीक्षा शुरू, परीक्षार्थी इन बातों का रखे ख्याल। आज से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के तरफ से common university entrance test post graduation के लिए शुरू हो रहे हैं। इस परीक्षा का आयोजन 28 मार्च तक चलेगा। जो भी उम्मीदवार पीजी में एडमिशन लेने के लिए सीयूईटी की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं, उनके लिए ये जानना जरूरी है कि आपको परीक्षा केंद्र पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने जरूरी होंगे और किन-किन चीज़ों को केंद्र पर ले जाना मना है। तो आपको बता दें कि परीक्षा केंद्र पर एडमिट कार्ड के साथ इसके दो print out paper, attendance sheet पर चिपकाने के लिए एक पासपोर्ट साइज फोटो, साथ ही पहचान पत्र लाना जरूरी है। वहीं दिव्यांग उम्मीदवारों को पीडब्ल्यूबीडी सर्टिफिकेट ले जाना होगा। इसके अलावा किसी तरह के इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट, बैग, खाने का सामान या पानी और कैलकुलेटर जैसी चीजें ले जाना सख्त मना है। जाने Q L E D, O L E D और एलईडी टीवी डिस्प्ले में अंतर। अभी तक तो सभी घरों में केवल साधारण टेलीविजन ही हमें देखने को मिलते थे, लेकिन अब कई घरों में स्मार्ट टीवी का ट्रेंड भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये स्मार्ट टीवी एडवांस तकनीक के साथ आते हैं जो लोगों द्वारा काफी पसंद किए जा रहे हैं। इन स्मार्ट टीवी डिस्प्ले में आपको Q L E D versus O L E D versus L E D के बारे में सुना होगा, लेकिन आप जानते हैं कि इन सभी डिस्प्ले में कौन सा सबसे बेहतरीन है। तो आपको बता दें कि क्यू एल ई डी टेक्नोलॉजी में क्वांटम डॉट्स का प्रयोग होता है। ये टीवी एलईडी बैकलाइट पर बेस्ड होते हैं। साथ ही बाकी टीवी के मुकाबले ये काफ़ी महंगे और एलईडी से काफ़ी बेहतर होते हैं। साथ ही इनका ब्राइटनेस लेवल भी काफ़ी अच्छा होता है। वहीं ओएलईडी में एंगल बदलने पर व्यूइंग एंगल में भी फर्क आता है। इसकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी होती है और शानदार कॉन्ट्रास्ट मिलता है। बात करें एलईडी डिस्प्ले टीवी की तो उसमें ब्लैक कलर में भी थोड़ी वाइटनेस रहती है, कॉन्ट्रास्ट कुछ खास नहीं मिलता। ये कम कीमतों में भी आपको मिल जाते हैं और ये आपको हर साइज में उपलब्ध हो जाएंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से पूछे जाएंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा में कृषि integrated command and control centre का उद्घाटन किया है? Option A Haryana, option B है बिहार, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है दिल्ली। इसका सही उत्तर है दिल्ली। भारत के पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान कार्यक्रम कहां पर आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए है patna, ऑप्शन बी है जयपुर, ऑप्शन सी है बीकानेर, ऑप्शन डी है प्रयागराज।
इसका सही उत्तर है राजस्थान का बीकानेर। किस देश को प्रतिष्ठित खसरा और रूबेला चैंपियन वैश्विक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है श्रीलंका, ऑप्शन बी है बांग्लादेश, ऑप्शन सी है जापान, ऑप्शन डी है भारत। इसका सही उत्तर है भारत। बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? ऑप्शन ए है बारह, ऑप्शन बी है सोलह, ऑप्शन सी है सत्ताईस, ऑप्शन डी है उन्नीस। इसका सही उत्तर है सोलह। निम्नलिखित में से बिहार का कौन सा सत्याग्रह सर्वाधिक लोकप्रिय है? ऑप्शन ए है बिरसा आंदोलन, ऑप्शन बी है ताना भगत आंदोलन, ऑप्शन सी है चंपारण सत्याग्रह आंदोलन, ऑप्शन डी है भारत छोड़ो आंदोलन। इसका सही उत्तर है चंपारण सत्याग्रह आंदोलन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नुन्नू, गोलू कुमार, वेद प्रकाश, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद साकिर हुसैन, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके मुताबिक डायल एक सौ बारह आपात स्थिति में कितनी मददगार है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।